Maneesha Kulshresht जी की कहानी Bigdail Bachee(Audio Book). वे तीन युवा पिंक सिटी ट्रेन से सुबह सुबह छह बजे मेरे बाद चढ़े थे। रेल के इस सबसे पीछे वाले सुनसान पड़े डिब्बे की मानो रुकी हुई सांसें एकाएक चल पड़ी हों। तेज स्वर में बातचीत, छेड़छाड़ करते हुए तीनों सामान स्वयं लादे विदेशी पर्यटकों की नकल में ये पर्यटक साफ साफ देसी नज़र आ रहे थे। बात बात में fuck in fuck up fuck all मुझे बहुत नागवार गुजर रहा था। आते ही धम से उन्होंने सारा सामान सामने की सीट पर पटक दिया था। एक खुल्लम खुल्ला सी मध्यवर्गीय मगर आधुनिक किस्म की लापरवाही उनकी हर बात से झलक रही थी। चाहे वह बातचीत का लहजा, सामान फेंकने का ढंग, चाल ढाल, या कि बाल हों, चप्पलें हों, चाहे बिना मोज़ों वाले जूते हों या फेडेड जीन्स हो। वे जो कर रहे थे उनकी नज़र में फैशन था, आधुनिकता थी। इस आधुनिकता में उनका मध्यवर्गीय अभाव कुछ ढंक रहा था तो कुछ उघड़ रहा था। पिंक सिटी दिल्ली के सराय रोहिल्ला स्टेशन से सीधे छः बजे चलती है और दोपहर तीन बजे जयपुर पहुंचती है। सो सुबह साढ़े पाँच बजे ही मुझे मेरा बेटा ट्रेन में बिठाकर सामान व्यवस्थित कर एक कप एक्सप्रेसो कॉफ़ी सामने के स्टॉल से लाकर मुझे पकड़ा कर चला गया था। पहले से बैठा, बल्कि खाली बैठा भारतीय यात्री, उस पर महिला यात्री और फिर मेरे जैसा कल्पनाशील यात्री, हर नए चढ़ने वाले यात्री के वेशभूषा, शक्ल, बातचीत के लहजे, नामों के चलन के अनुसार उसका प्रदेश परिवेश भांपने का प्रयास करता है। यकीन मानिए, बस वैसा ही कुछ मैं भी कर रही थी। अजीब किस्म का शौक है ना, दूसरों के मामले में नाक घुसाने का नितांत भारतीय शौक। निश्चित रूप से तीनों गोवा के निवासी लग रहे थे। केवल शक्लो सूरत से ही मैंने यह निश्चय नहीं किया था।
क्योंकि लड़की ने जो टी शर्ट पहनी थी उस पर सामने ही लिखा था, my Goa the heaven on the earth. गले में काले धागे में चांदी का बड़ा सा क्रॉस लटका हुआ था। यही नहीं, वे कभी अंग्रेजी में और कभी कोंकणी भाषा में बात कर रहे थे। अपना गिटार, कैमरा, वॉकमैन के अलावा तीन पुराने से बैग, ढेर सारे चिप्स और कोल्ड ड्रिंक की बोतल्स और कुछ पत्रिकाएं लेकर वे तीनों चढ़े थे। और अब वे मेरे एकदम सामने वाली सीटों पर अस्त व्यस्त से जम गए। एक लड़की तो थी ही, बाकी दो लड़के थे, एक छोटा एक बड़ा। तीनों उत्तर भारत के टूरिस्ट मैप पर सर से सर जोड़कर नज़र गड़ाकर कुछ कार्यक्रम बना रहे थे कोंकणी में। लापरवाही से उनका कैमरा सीट के कोने में रखा था। मैं मन ही मन कुनमुनाई, लगता है इन्हें उत्तर भारत, खास तौर पर दिल्ली के जेब कतरों, उठाई गिरों का कोई अनुभव ही नहीं है या कभी कुछ सुना भी नहीं। मैंने सोचा आगाह करूं, पर मेरी तरफ डाली गई उनकी उदासीन दृष्टि अब तक मुझे चिढ़ा गई थी। सो मैंने सोचा, हम्म, मुझे ही क्या पड़ी है। मैप देखने के बाद तीनों अपनी अपनी जगह पर खिसक गए। बैग ऊपर वाली बर्थ पर लापरवाही से फेंक दिए गए थे। गिटार बड़े वाले लड़के ने अपने पास गोद में बहुत प्यार से रख लिया, जैसे कोई पालतू जानवर हो। वॉकमैन छोटे ने कान पर लगा लिया। खाने पीने का सामान लड़की ने अपने पास के बैग में डाल दिया था। लड़की सांवली होने के बावजूद आकर्षक थी, दरमियाने कद की, पतली और प्यारी सी। हाँ, बाल बेढंगे से थे। घुंघराले काले बालों में कथई और सुनहरे रंग की कई लटें रंगा रखी थी। ऐसा लग रहा था कि सफ़ेद बालों को घर पर मेहंदी लगाकर छुपाने की कोशिश हो। मुझे अपने कॉलेज की मिसेस बत्रा याद आ गई। वो अपने खिचड़ी बालों में मेहंदी लगाकर ऐसी ही लगा करती थी। पर यह फैशन है आजकल का, बेढंगा फैशन। मेरे अंदर की प्राउड होती महिला किचकिचाई। लड़कों में से छोटा लड़का चेहरे मोहरे से उसका भाई लग रहा था। हाँ भाई, उसकी नाक और होठों की बनावट बिल्कुल लड़की जैसी ही थी। वह लड़की ज़रा लुनाई लिए हुए सांवली थी और यह बिल्कुल काला। वही जिसने कानों में अब वॉकमैन के ईयर प्लग लगा रखे थे और पैर हिलाते हुए गुनगुनाता जा रहा था। कभी कभी वह आसपास के वातावरण से बेखबर ज़रा ऊंची आवाज़ में गाने लगता था। तब लड़की उसे कोहनी मार देती थी।
बड़े लड़के के हाथ गिटार के तारों को हल्के हल्के सहला रहे थे। वह कोई अंग्रेजी गीत गुनगुना रहा था और मीठी नज़रों से लड़की को देख रहा था। लड़की ने मुस्कुराकर नज़रें खिड़की के बाहर दौड़ा दी। स्टेशन पर चहल पहल बढ़ गई थी। जिस खिड़की के पास वह लड़की बैठी थी, वहाँ दो चार सड़क छाप मनचले मंडराने लगे थे। ठेठ सड़क छाप हिंदी के कुछ गंदे फिकरे कसे गए, जो लड़की को समझ नहीं आए, पर वह लड़की होने की छठी इंद्री से समझ गई कि उसके कपड़ों पर कुछ कहा गया है। उसने आधी खुली पीठ वाला छोटा सा बड़े गले का नाभि दर्शाना टॉप पहना हुआ था। नाभि में चांदी की बाली पहनी हुई थी। बड़ा लड़का उसका असमंजस तुरंत समझ गया। आवेश की हल्की परछाई उसके चेहरे पर आई। उसने उसे बैग में से निकालकर एक लंबी बाह की शर्ट पकड़ा दी थी। फिर छोटे लड़के को खिसकाकर खिड़की के पास बिठा दिया था। लड़की को बीच में बिठाकर वह उसके एकदम करीब उसके कंधों पर अपनी बाह का सहारा देकर बैठ गया। लड़की ने लापरवाही से उसकी दी हुई शर्ट को पहन लिया था, लेकिन बिना बटन लगाए। अब तक ट्रेन ने सीटी दे दी थी। जिन्हें इस ट्रेन में चढ़ना था चढ़ गए थे और अपनी अपनी जगह खोजने लगे थे। यह एक सेकंड क्लास का डब्बा था। मेरे बगल में एक अधेड़ सज्जन आ बैठे थे और उनकी पत्नी भी। छोटा लड़का अब एकदम मेरे सामने था। उसने हरा बरमूडा और फूलों की छींट वाली पीली शर्ट पहन रखी थी। सामने के कुछ खड़े बाल सुनहरे होने की हद तक ब्लीच किए हुए थे। ट्रेन चलते ही इस छोटे लड़के ने वॉकमैन की आवाज़ बढ़ा दी थी, इतनी कि मैं तक सुन पा रही थी। एक घना शोर और बीच बीच में किसी पॉप गायिका की आवाज़। एक मिनट बाद जब मुझसे शोर सहन नहीं हुआ तो मैंने उसके पास थोड़ा झुक कर पूछ ही लिया, मैडोना है ना? मैंने सोचा वह बात में छिपे व्यंग को समझेगा और आवाज़ धीमी कर देगा। हाँ, उसने कहा। लड़की ने सिर हिलाया, बुरा सा मुंह बनाया और कहा, she is not for our generation, he likes Shakira and Britney. मैं साथ लाई किताबों में से कुछ भी नहीं पढ़ पा रही थी। पंद्रह मिनट तक मैं वह कान फाड़ू संगीत सुनती रही। अधेड़ व्यक्ति मेरी परेशानी भांप रहे थे।
उन्होंने छोटे लड़के के घुटनों पर थपथपाया। उसने ईयरफोन हटाया और उनकी तरफ चिढ़े हुए अंदाज में देखने लगा। संगीत ईयरफोन्स में से निकलकर ट्रेन के सरपट संगीत से पूरी टक्कर ले रहा था। फॉरएवर फॉरएवर टन्नन्ना, टों छक छक चुक चुक टुट टुट टू। अगर तुम इतना तेज़ म्यूज़िक सुनोगे तुम्हारे कान खराब हो जाएंगे, अधेड़ सज्जन ने विनम्रता से धीरे से कहा। लड़के ने सिर हिला दिया, यह संकेत देते हुए कि पहली बात तो वह कुछ सुन नहीं पा रहा, दूसरे उसे हिंदी नहीं समझ आती। उन्होंने थोड़ी तेज़ आवाज़ में अंग्रेज़ी में कहा कि if you will listen loud music your hearing will be damaged. What? उसने तेज़ आवाज़ में पूछा और वॉकमैन बंद कर दिया। He is saying you are going to ruin your hearing if you will continue play music so loud. मैं सन्नाटे में ज़ोर से चीख पड़ी। अचानक वे तीनों ज़ोर से हंस पड़े। छोटे लड़के ने हंसी रोकते हुए टूटी फूटी हिंदी में गोवन ढंग से कहा, अच्छा शुक्रिया, और ईयरफोन को गले से लटका लिया और वॉकमैन बरमूडा की लंबी लटकती जेब में डाल दिया, जिससे वह और लटक गई। मैं झेंप कर उठ खड़ी हुई और हैंड टॉवल लेकर बाथरूम जाने का उपक्रम करने लगी। मेरे मुड़ते ही आवाज़ आई, what fucking concerns the oldies have. यह आवाज़ लड़की की थी। Shut up Lisa, she is right. यह गंभीर आवाज़ बड़े लड़के की थी। मैं बाथरूम से लौटी तो बड़ा लड़का डेबोनियर का सेंटर स्प्रेड देख रहा था। लड़की भी साथ झुकी थी। बीच बीच में बड़े लड़के की धीमी आवाज़ में की गई किसी टिप्पणी पर वह उसके बाल खींच देती या पीठ पर मुक्का जमा देती। वह अधेड़ सज्जन और उनकी पत्नी अब मेरी ओर सहानुभूति के साथ मुखातिब थे। आपसी परिचय से पता चला कि वे डॉक्टर हैं, उनकी पत्नी अध्यापिका। यह हाल है हमारे देश की युवा पीढ़ी का, यह डॉक्टर साहब कह रहे थे। दिन पर दिन बदतमीज़ होते जा रहे हैं, संस्कार बचे ही नहीं। उनकी पत्नी ने अपने में मशगूल उस युवा स्त्री को घूर कर देख कर कहा। छोटा लड़का थोड़ा झिझका और प्रतिक्रिया में उसने अपने जांघ तक ऊंचे चढ़ गए बरमूडा को नीचे खींच लिया और खिड़की के बाहर देखने लगा।
हमारी भी गलती है, हमारे पास समय कहाँ है जो इन्हें संस्कारों का पाठ पढ़ाएं, मैंने ठंडी सांस लेकर कहा। देखने में तो मिडिल क्लास लग रहे हैं, पर फैशन और रहन सहन देखो। ये क्रिश्चियन तो होते ही ऐसे हैं। देख रही है ना कितनी बेशर्मी से गंदी गंदी किताबें देख रहे हैं। बड़े बूढ़ों का लिहाज ही नहीं है, डॉक्टर की पत्नी ने फुसफुसाकर कहा। बात खाली एक जाति की नहीं है, हमारी यंग जनरेशन पूरी की पूरी ही ऐसी है। कुछ वेस्टर्न कल्चर का असर था, बचा कुचा टीवी चैनल्स ने पूरा कर दिया। इन लोगों को इतनी छूट है, हमें कमी थी क्या? डॉक्टर ने कहा। हाँ, हर पीढ़ी में अच्छाइयाँ और बुराइयाँ रही ही हैं। हाँ जी, पर यह पीढ़ी तो, इनमें समझदारी नाम मात्र को नहीं है। देखो इन्हें, बस फालतू जोश, कुछ कर दिखाने, कुछ बनने बनाने की न तो काबिलियत है, न अक्ल, न हिम्मत। सोशल वैल्यूज़ के नाम पर ज़ीरो। अपनी तर्जनी अंगूठे से जोड़कर उन्होंने ज़ीरो बनाकर दिखाया तो वह युवा स्त्री उन्हें आश्चर्य से देखने लगी। दरअसल ये लोग भोगवाद में विश्वास करते हैं। जो आज मिल रहा है भोग लो, कैसे भी पैसा कमाओ और खर्च कर लो, मजे करो बस, बाकी दुनिया जाए भाड़ में। डॉक्टर की पत्नी उन्हें घूर घूर कोस रही थी। वे तीनों समझ रहे थे कि हमारी बात का विषय वे तीनों ही हैं। शायद इसीलिए छोटा लड़का वॉकमैन सुनते सुनते ज़ोर से गाने लगा था और उन्हें चिढ़ाते हुए वह लड़की लड़के से एकदम सट कर बैठ गई। लड़का गिटार पर कोई गोवन धुन बजाने लगा था। भोगवाद कहें या भौतिकवाद, इससे हम भी कहाँ अछूते हैं। हाँ, पर यह युवा पीढ़ी कुछ ज़्यादा ही लापरवाह है। जो भी हो, इन्हीं पर हमारा भविष्य टिका है। भविष्य? ये युवा हमें वृद्धाश्रम के अलावा क्या देंगे? महास्वार्थी है यह पीढ़ी। पहले कभी हमने भारत में वृद्धाश्रमों का नाम तक सुना था? हमारी सास तो आखिर तक हमारी छाती, मेरा मतलब हमारे साथ रहती रही। डॉक्टर ने सिर हिलाया और किसी सोच में डूब गए, मानो उनकी पत्नी ने पते की बात कही थी। फिर अखबार उठाकर पढ़ने लगे। उनकी स्थूल पत्नी नाश्ते का सामान सजाने लगी थी। लीजिए ना कुछ। जी नहीं, मेरा व्रत है। मैं सफाई से झूठ बोल गई।
बचपन से माँ की बधाई हुई गांठ, सफ़र में किसी अजनबी से कुछ लेकर मत खाना, कस गई। डॉक्टर ने तीनों युवाओं से एक औपचारिक आग्रह किया। उन तीनों ने बिना संकोच के एक एक पूरी उठा ली और खाने लगे। मुंह में पूरी ठूंसे ठूंसे लड़की ने कहा, very delicious aunty, what pickle is this? कहकर एक पूरी और उठा ली। उस पर उंगली से अचार फैलाकर रोल बनाने लगी। टैंटी, वे उदासीनता से बोली। What tea? A wild fruit, doctor ने समझाया। Oh, I thought these are sea fishes eggs. No no, we are pure vegetarians, कहकर अध्यापिका महोदया ने अपना टिफ़िन उनके सामने से खींच लिया और मेरी तरफ मुंह करके खाने लगी। मैं खिड़की से सट कर बैठ गई। क्री किच करके ट्रेन रुक गई। शायद चेन पुलिंग थी। यह दिल्ली के बाहर का औद्योगिक क्षेत्र था। यह तो रोज का किस्सा है। अनेक स्थानीय यात्री इस ट्रेन और फिर आठ बजे तक दिल्ली से चलने वाली हर ट्रेन में चढ़कर आते हैं। फिर बार बार चेन पुलिंग होती है। दो घंटों में भी दिल्ली की सीमा से ट्रेन बाहर नहीं निकल पाती। शाम की ट्रेनों में भी यही हाल रहता है। काफ़ी समय तो बर्बाद होता ही है, साथ ही ये लोग प्रथम श्रेणी से लेकर आरक्षित शायिकाओं तक हर जगह घुसे चले आते हैं। फिर यात्रियों के साथ बदतमीज़ी से पेश आते हैं। कोई लड़की या सुंदर महिला यात्री दिख जाए तो उससे सट कर बैठ जाएंगे। उसके संरक्षक आपत्ति करें तो झगड़ा। फिर तो ये लोग ट्रेन को चलने ही नहीं देंगे, ट्रेन में तोड़ फाड़ करेंगे। यह व्यवस्था का ऐसा सुराख है जो बंद नहीं हो सकता। सालों पुराना चलन है। यही देखते देखते मैं युवा से प्राउड हो चली हूँ। आज भी मुझे इन लोगों से डर लगता है। वो तो सौभाग्य से यह डिब्बा बहुत पीछे था, सो इस डिब्बे में कोई झुंड नहीं चढ़ा। नहीं तो इस लड़की के कपड़ों और अदाओं पर यहाँ तो कत्ल हो जाते। और इसके ये दो मरगिल्ले से संरक्षक कुछ नहीं कर पाते। हिंदी तक तो ठीक से समझ बोल नहीं पाते। मैं भी सोचने लगी, ये खुलापन, इनकी इस कदर लापरवाही क्या इन्हें खतरों की तरफ नहीं ढकेलती? पढ़ाई, काम धंधा कुछ करते भी हैं कि नहीं?
उम्र तो देखो मुश्किल से अठारह उन्नीस के होंगे, छुटका तो पंद्रह का सा लगता है। उस पर कैसे होंगे वे दुस्साहसी माता पिता जो इन्हें अकेले दुनिया देखने भेज दिया। ये ही शायद ऐसे हैं, विद्रोही किस्म के बिगड़ैल बच्चे। मन किया कि मैं भी कहूँ, ब्लडी फकिंग ब्रैट्स। हमारे भी सहपाठी सहकर्मी क्रिश्चियन रहे हैं, पर ऐसा खुलापन कभी नहीं देखा। क्या ये किसी मुसीबत को समझदारी से सुलझा सकेंगे? खतरों से बच सकेंगे? छोड़ो, मुझे क्या पड़ी है, भाड़ में जाए। अच्छा ही हुआ जो मैंने अपने बेटे बेटी को बहुत संयम और कठोर अनुशासन में पाला है। बेटा तो चलो ठीक है, दिल्ली आईआईटी में पढ़ रहा है, पर निशी। मैंने एक ठंडी सांस ली। ट्रेन धीमे धीमे सरक रही थी। मैंने स्वयं से सवाल पूछा, क्या मैंने बच्चों को सुरक्षित और कठोर अनुशासन में रखकर बहुत महान काम किया है? क्या निशी इस कठोर अनुशासन और अतिरिक्त सुरक्षित वातावरण में पलकर बेहद दब्बू बनकर नहीं रह गई? बस शादी कर देने भर से हमने क्या उसे सुरक्षित कर दिया? अपनी होनहार एमबीए लड़की को बम्बई जाकर एक मल्टीनेशनल नौकरी नहीं करने दी। हम दोनों ही डर गए थे। कितना रोई थी वह, पर हमारा मन नहीं माना। बाहरी दुनिया यानी खतरों से भरी दुनिया। कह दिया था यहीं रहकर करो नौकरी, या फिर कह दिया कि शादी के बाद कर लेना नौकरी, पति चाहे तो। अब एक एक पैसे को पति का मुंह देखती है। कहने को बड़ा बिजनेस है उसके परिवार में, पर तीन भाइयों में सबसे छोटा उसका पति हमेशा बेवकूफ़ बनता है। खाने पीने की कमी नहीं, बड़ा घर है, संयुक्त परिवार है, पर निशी अपने से कुछ खरीदना चाहे, कहीं घूमने जाना चाहे, वह सब नहीं हो पाता। मायके तक अब उसे अकेले ट्रेन में बच्चों के साथ आने में डर लगता है। दामाद के पास फुर्सत नहीं कि वह छोड़ जाए। बस उसी को तो लेने जा रही हूँ। निशी के पापा डायबिटिक हैं, वे घर से नहीं निकलते। आज निशी आर्थिक रूप से स्वतंत्र होती तो निशी को उन्होंने उसकी पसंद से शादी करने दी होती तो तो आज निशी का चेहरा इस सामने बैठी लड़की साथ चमकता। सत्ताईस साल की उम्र में वह पैंतीस की नहीं लगती। हर समय एक स्थायी हताशा उसके चेहरे पर नहीं होती।
लेकिन ये बेहयाई, खतरों को आमंत्रित करता खुलापन। मैं असमंजस में थी। मुझे निशी के हालातों पर रोना आने लगा था। सामने की सीट पर बड़ा लड़का और लड़की एक दूसरे पर ढल के सो रहे थे। डेबोनियर के ऊपर हेल्थ और रीडर्स डाइजेस्ट भी रखी थी। चिप मैगज़ीन अधखुली ट्रेन के फर्श पर लौट रही थी। तो आज का युवा सब कुछ पढ़ता है। छुटके ने फिर वॉकमैन चला लिया था, पर इस बार थोड़ा कम लाउड। डॉक्टर उनकी पत्नी बड़ी तल्लीनता से रम्मी खेल रहे थे। मुझे अपना आप अचानक बहुत अकेला लगा। पैर लटके लटके सूज आए थे, बल्कि सुन्न पड़ने लगे थे। मैंने उन्हें ऊपर कर लिया। ट्रेन तेज रफ्तार से उष्णकटिबंधीय जंगलों से गुजर रही थी। अप्रैल का महीना था और मौसम गर्म होने लगा था। सुबह के दस बजे ही दोपहर का सा एहसास हो रहा था। भूख भी लग आई थी, पर मेरे पास क्या धरा था? तीन सेब, एक सैंडविच। एक भूला भटका चाय वाला उधर से गुजरा तो मैंने उसे रोक लिया। मेरे पास खुले पैसे नहीं थे। छुटके से पूछा तो उसका जवाब था, वन मिनट। जेब से उसने तीन रुपये निकाल कर चुका दिए। मैंने कहा भी कि I need change only. Come on mom कहकर वह खी खी हंसने लगा। सैंडविच? नो thanks कहकर उसने जेब से भुने हल्के हल्के भूरे छिलकों वाले नमकीन काजू निकाले और मेरी प्लेट में रख दिए। मैंने आश्चर्य में भरकर कृतज्ञता से कहा कि ऐसे काजू मैंने पहली बार देखे हैं, बिना छिले भुने हुए। उसने बताया कि उनके घर के अहाते में चार काजू के पेड़ हैं। ये काजू उन्हीं पेड़ों के हैं। आते समय मॉम ने ज़बरदस्ती उनके साथ बांध दिए थे। मेरी कल्पना में एक सांवली छींट की फ्रॉक पहने, दुबली मगर हल्के से निकले पेट वाली ममतामयी क्रिश्चियन महिला की छवि तैर गई। मैं कुछ और भी पूछना चाहती थी। एक आम भारतीय उत्सुकता के तहत उनकी निजता के पारदर्शी तरल को छू कर देखना चाहती थी। मसलन वह लड़की तुम्हारी बहन है क्या? तुम्हारी माँ ने एक पराए लड़के को तुम्हारे साथ क्यों कर भेजा होगा? कहाँ जा रहे हो? कब लौट कर घर जाओगे? और ज़रा बताओ तो क्या क्या उगा रखा है तुम्हारी माँ ने तुम्हारे अहाते में? तुम एंग्लो इंडियन गोवन क्रिश्चियन हो कि कन्वर्टी?
छी, यह सब पूछकर वह क्या कहीं उसने कह दिया, you nutty oldie, what fucking concerns do you have with us. उसे क्या, भाड़ में जाए यह और उसकी बहन। कमबख्त कैसे सट कर उस जवान जहान लड़के से चिपकी पड़ी है। छुटके ने उत्साह से कहा कि कोई स्टेशन आ रहा है। इक्का दुक्का नज़र आने लगे थे। कुछ कारखाने और ट्रेन की पटरी का एक और जोड़ा हमारी ट्रेन के साथ दौड़ने लगा था। मैंने मन ही मन कहा, अलवर, हाय, जल्दी में मिठाई लेना भूल गई थी दिल्ली से। कमबख्त निशी ने भी तो अचानक फ़ोन किया था, मम्मी मुझे सास ने कह दिया है जा हो आ मायके, तुम कल ही भैया को भेज दो। भैया कैसे आएगा निशी, उसके एग्ज़ाम्स हैं। तो माँ बेचारी रुआसी हो गई थी। तू खुद चली आना, जयपुर से तो कई सीधी रेल हैं दिल्ली की, करा ले रिजर्वेशन। मम्मी तुम तो जानती हो दो छोटी बच्चों के साथ ये अकेले नहीं भेजेंगे मुझे, इन्हें फुर्सत नहीं। फिर बताओ ना मैं भी कैसे आ जाऊं, कितनी दिक्कत होगी, दोनों तो गोदी चढ़ती हैं। हाय मम्मी, कितनी मुश्किल से सास का मुंह सीधा हुआ है मेरे मायके जाने के नाम पर। अच्छा अच्छा मैं ही कल ही चल दो ना माँ, कितना तरस रही हूँ मैं। देखती हूँ। बस फिर सुबह सुबह ट्रेन में बैठती कि मिठाई लेती। अलवर से ही दो किलो मिल्क केक ले चलती हूँ। वहाँ जयपुर में तो स्टेशन पर दामाद लेने आएंगे, उनके सामने मिठाई लेती भला अच्छी लगूंगी। मैंने अलवर आता देख पर्स संभाला, छुटके से कहा कि सामान का ख्याल रखे। डॉक्टर दंपति ऊपर की खाली बर्तों पर जाकर लेट गए थे। लड़की कुनमुनाकर लड़के से अलग हो उठकर खड़ी हो गई थी। उठते ही चॉकलेट निकालकर खाने लगी। ट्रेन रुक गई थी। डिब्बा सच में बहुत पीछे था। मिल्क केक की दुकान दूर थी। स्टेशन पर काफ़ी भीड़ थी। सारी भीड़ पिंक सिटी में ही समाएगी क्या, यह सोच मैं जल्दी जल्दी ट्रेन से उतरी और लोगों से टकराते हुए बड़े बड़े डग भरते हुए दुकान पर हाँफती हुई पहुंची। दो दो डिब्बे मिठाई और पर्स संभालती हुई मैं अपने गंतव्य से आधी दूरी पर ही थी कि ट्रेन ने सीटी दे दी। मेरे तो हाथ पांव फूल गए। भीड़ को चीरती हुई मैं आगे बढ़ रही और मुझे दूरदर्शन का एक विज्ञापन याद आ रहा था कि भारत में स्टेशनों पर यात्रा करने वाले कम और उन्हें छोड़ने आने वाले ज़्यादा होते हैं।
उस क्षणांश में ही मुझे लग रहा था कि मैं चल ही नहीं पा रही। अपना डिब्बा मुझे दिखाई नहीं दे रहा कि अचानक छोटे लड़के की चीख ने ध्यान दिलाया कि मैं डिब्बे के एकदम पास हूँ। आंटी! दरवाजे के पास भीड़ थी, मेरे पीछे भीड़ थी। मैंने किसी तरह दरवाजे का हैंडल पकड़ा और पैर बढ़ाया ही था कि ट्रेन थोड़ा तेज़ रेंगने लगी। मैं बुरी तरह से प्लेटफॉर्म पर गिर पड़ी। पैर ज़्यादा बढ़ गया होता तो दरवाजे पर पटरियों के बीच घिसट रही होती। गिरते गिरते मुझे छोटे लड़की की चीख सुनाई दी थी। उसके बाद मुझ पर झुकी भीड़ एक भंवर की तरह घूमती नजर आई और फिर कुछ कहीं गड़प से डूब गया। ठंडे पानी की तेज़ छपाक से मैंने अपने चेतन का छोर ढूंढा और अवचेतन की सीढ़ियाँ फांदती, होश में आने की जल्दी में मैं उस आघात की पारदर्शी झिल्ली के नीचे से मुट्ठियाँ बांध बांध कर चीख रही थी, जो कि अस्पष्ट गों गों में बदलती जा रही थी। आखिरकार मेरे प्रहारों से वह झिल्ली फटी। गर्मी और उमस से भरे रेलवे के रिटायरिंग रूम में मैं बदहवास सी चारों तरफ देख रही थी। Aunty, are you okay? Doctor, she opened her eyes. छोटा लड़का मेरे चेहरे से सटा फर्श पर हड़बड़ाया सा बैठा था। उसकी आवाज़ में एक नेह भरी ऊष्मा की थरथराहट थी। कैसी हैं आप? एक अजनबी रेलवे के डॉक्टर ने झुककर पूछा। चिंता की कोई बात नहीं, ये यंगस्टर्स नहीं होते तो। इनका और खुदा का शुक्रिया अदा करें। गनीमत है कि कोई सीरियस इंजरी नहीं हुई। पुराना खाया पिया काम आ गया। हंसकर डॉक्टर ने मेरे हवास दुरुस्त करने की कोशिश की। बस अभी एम्बुलेंस आती होगी। मैंने थोड़ा उठना चाहा तो वह लड़की आगे आ गई, अपनी बाह का सहारा लिए। मैंने देखा उसकी शर्ट का बड़ा हिस्सा खून से तर था। मैंने दाईं भौं की तरफ पीड़ा महसूस की। छुआ तो वहाँ एक गीला स्कार्फ बंधा था। यह बड़े लड़के का था। दोनों घुटनों पर दो रुमाल बंधे थे। इतने में बड़ा लड़का पसीने में तरबतर हाथ में दवाओं पट्टियों का बंडल लेकर आ पहुंचा।
Don't get up, you are still bleeding, बड़े लड़के ने मेरी चोट पर स्कार्फ दबाते हुए कहा। Doc, first give her tetanus injection. Young man, don't teach me my duties, doctor ने हंसकर कहा और इंजेक्शन तैयार करने लगा। मैंने देखा डॉक्टर छोटे कद का काला सा अनगढ़ नकुश वाला व्यक्ति था, शायद मुसलमान, इसीलिए बार बार खुदा के लिए खुदा का शुक्र किए जा रहा था। एंबुलेंस में मैंने हिम्मत करके लड़की से पूछ ही लिया, ओ God aunty, that scene was horrible. एक घंटा भी नहीं हुआ है अभी तो। आप तो बहुत बुरा गिरा था प्लेटफॉर्म पर, हाथ छूट गया हैंडल से, वरना ट्रेन के साथ लटकता जाता। वो जो मेरा फियांसी है ना रोज़र, उसने चेन पुल किया, फिर हम तीनों सब बैग लेकर उतरा। आपके पास पहुंच ही नहीं सकने का था, सब आदमी लोगों ने कवर कर रखा था। तब मेरा भाई चिल्ला कर सबको दूर भगाया और आपको रिटायरिंग रूम में लाया। रोज़र स्टेशन मास्टर के रूम में रश करके भागा। तब डॉक्टर आया और तुम तीनों ने मेरे लिए ट्रेन छोड़ दी? हाँ, वही तो ज़रूरी था ना, आपको उन स्टूपिड लोगों के बीच छोड़ना नहीं था ना। तमाशा करके रखा था ना आपका, कोई उठा नहीं रहा था। वो डॉक्टर जो ट्रेन में था, वो ब्लडी सेल्फिश फेलो, यह छुटका था। His wife scolded him not to come with us and he stayed back. We literally prayed to him, but he told I can't. I can't get down. I have to reach today. Leave ना कीथ, होते हैं एंटी सेल्फिश लोग भी। हमको हमारा मम्मी बोला इंसान का सेवा ही ईशु का सेवा है। आप बताओ ना, आपकी जगह हम होते तो आप नहीं रुकते क्या हमारे लिए? मैं सोच में पड़ गई थी, मैं क्या करती? मैं उतरती किसी घायल के लिए? इस उम्र सूजे हुए पैरों के साथ मैं किसी घायल के लिए मैं क्या कर सकती थी? ये तो जवान है, प्रौढ़ावस्था का बहाना खड़ा हो जाता। प्रश्न वही था, बचपन में पढ़ी कहानी मनुष्य भेड़ और भेड़िया में से मैं क्या बनती? भेड़िया तो नहीं, इंसान बनने की हिम्मत जुटा पाती, या कि शायद उस डॉक्टर की तरह जल्दी गंतव्य पर पहुंचने की चाह में आंखें मूंद भेड़ बनकर आगे बढ़ जाती। लड़की बिल्कुल मेरे करीब थी, उसका खून से सना शर्ट उसके हाथों में था। बड़ा लड़का आगे डॉक्टर के पास बैठा जयपुर जाने वाली ट्रेन के बारे में बतिया रहा था।
No, we won't leave her alone. Please complete all formalities and give her proper medication. We have to leave this place today only. Don't worry, we will take care of her. No no, we want to leave for Jaipur as early as possible. Day after we have further reservations also. Thanks doctor. हम रेलवे के अस्पताल पहुँच गए थे। डॉक्टर रशीद ने उनका यह नाम मैंने उनके कोट पर लगे नेम टैब पर पढ़ा था। क्या करूँ, यह उत्सुकता जन्मजात है। मरहम पट्टी कर दी थी, दो एक्सरे भी हुए, पर डॉक्टर रशीद के अनुसार खुदा के फ़ज़ल से सब कुछ ठीक था। अब हम तीन बजे की ट्रेन पकड़ सकते थे। उन युवा और नेक फरिश्तों ने मुझे पूरी तरह से संभाल रखा था। उन्हें अपने आगे के कार्यक्रमों से ज़्यादा मेरी चिंता थी। तीनों के कपड़े तीनों के कपड़े मेरी वजह से खून से सन गए थे। उन्होंने अपने सामान के साथ साथ मेरा सामान संभाल रखा था। मैंने पास पड़ी मेज पर देखा, वहाँ मेरे पर्स के पास दोनों मिठाई के डिब्बे रखे थे। तन ताज़ा ताज़ा साफ करके पट्टी किए गए चार पांच बड़े और कई छोटे टीसते जख्मों और मन आपस में उलझते तरह तरह के विचारों से थक गया था। मैंने अस्पताल के बिस्तर पर लेटे लेटे आंखें बंद कर ली। वे तीनों डॉक्टर के पीछे पीछे अपने कपड़े बदलने चले गए थे। दोपहर तीन बजे की ट्रेन में हम चारों फिर से बैठे थे। स्टेशन मास्टर ने हम पर एक एहसान किया था। इस ट्रेन में एसी कंपार्टमेंट में कूपे दिलवा दिया था। डॉक्टर रशीद घर से बिरयानी का लंच पैक करवा कर पकड़ा गए थे। अपना ख्याल रखिएगा बहन जी, जुमले के साथ। Wow, this is my first chance when I am sitting in AC compartment. छुटका बहुत खुश था। उसने अपना वॉकमैन निकाला और लो वॉल्यूम में शकीरा सुनने लगा। Keith, please raise the volume, let me also listen. यह मैं थी। वे दोनों युवा प्रणयी फिर एक दूसरे में मगन थे। लीसा रोसर की उंगलियों को गिटार पर फिसलते देख रही थी।